Welcome back दोस्तों, 15,000 के रेंज में यदि हम लोग बेस्ट स्मार्टफोन की बात करते हैं तो वहाँ पे हमें हर एक एस्पेक्ट पे ध्यान देना पड़ता है। लेकिन यदि हम लोग स्पेशली गेमिंग फ़ोन की बात करें जो कि मई जून के महीने में आपको 15,000 के रेंज में एक बेहतर गेमिंग निकाल के दे, तो उसके लिए आपको क्या क्या चाहिए होगा। एक हाई रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले चाहिए होगी, पावरफुल प्रोसेसर चाहिए होगा, 3.5 mm का जैक टाइप सी पोर्ट मिलना चाहिए, कूलिंग सिस्टम मिल गया वहां पे तो और भी बढ़िया हो जाना चाहिए, साथ में एक रिलायबल कैमरा परफॉर्मेंस भी होना चाहिए। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको चार बेहतरीन स्मार्टफोन बताने वाला हूं जो कि आप गेमिंग के लिए स्पेशली बाय कर सकते हो अंडर 15,000 रुपीज। सो वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, hit the subscribe and like button. You are watching my YouTube channel Techexplainer. चलिए जानते हैं कुछ बढ़िया। पहले नंबर का डिवाइस में भी आपको डम्बल जैसा लगे क्योंकि पहली पोजीशन पे हमने रखा है पोको X3 को। दोस्तों ये 15,000 के रेंज में एक रियल गेमिंग स्मार्टफोन है जो कि आपको एक अच्छी खासी गेमिंग वगैरह करवा के देगा यदि आप वेट और थिकनेस को थोड़ी देर एक साइड में रख देते हो। As an affordable smartphone Poco X3 has a lot going for it. बड़ी डिस्प्ले के शौकीनों के लिए यहाँ 6.67 इंचेस की full HD plus IPS LCD display मौजूद है और स्क्रीन का रिफ्रेश रेट मौजूद है 120 हर्ट्ज वाला। As per the processor Snapdragon 732G वाला प्रोसेसर इसके अंदर मौजूद है, एफिशिएंट भी है और अपने में एक बेहतर गेमिंग भी करवा के देने वाला है। परफॉर्मेंस से आपको कोई शिकायत होने वाली नहीं है। As per the optic 64 MP quad camera setup है और 20 MP की सेल्फी मिल जाती है। 6000 mAh वाली बैटरी के साथ में 33 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट ये प्रोवाइड करता है। Apart from this liquid cooling system इसके अंदर मौजूद है जो कि इसे कंप्लीट गेमिंग स्मार्टफोन बनाने के लिए काफी है। दोस्तों यदि आप गेमिंग करना चाहते हो तो मैं आपको सबसे पहले पोको X3 ही रिकमेंड करूंगा। अभी जो मैं डिवाइस आपको बताने वाला हूं दोस्तों, ये गेमिंग के लिए काफी जबरदस्त है। हालांकि दो जनरेशन पीछे वाला स्मार्टफोन है। हमारे लिस्ट में सेकंड नंबर पे आता है Redmi Note 8 Pro। दोस्तों काफी इंप्रेसिव डिवाइस यदि आप गेमिंग वगैरह करना चाहते हो और ग्रेट वैल्यू फॉर मनी भी प्रोवाइड करता है। इसका प्राइस जो है दोस्तों अभी कुछ 16,000 रुपए, मतलब 15,000 से 1,000 रुपए आपको ऊपर का देना पड़ेगा, लेकिन आपको ये कभी भी निराश नहीं करेगा। 6.53 इंचेस की full HD plus dot notch HDR display है, फुल ग्लास बिल्ड पे बना हुआ ये फोन है दोस्तों। As for the optic 64 MP quad camera setup है, 20 MP की सेल्फी मिल जाती है। प्रोसेसर में आपको Helio G90T मिलेगा जहां पे आप gaming top of the line level पे कर सकते हो और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है। 2,84,000 के आसपास में ये AnTuTu पे स्कोर करता है। 4500 mAh की सफिशिएंट बैटरी लाइफ मौजूद है, साथ में 18 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको मिलता है। ऑडियो जैक, कार्ड स्लॉट वगैरह इसमें मिल जाएंगे आपको। लिक्विड कूलिंग सिस्टम भी इसके अंदर आपको मौजूद मिल जाएगा दोस्तों। जो हीटिंग वाला इशू है वो काफी कम देखने को मिल जाएगा इस फोन के साथ। मैंने तो कई लोग बोलेंगे कि G90T तो हीटिंग करता है फोन को, लेकिन गेमिंग के लिए काफी जबरदस्त है भाई। हमारे लिस्ट में आता है सेकंड पोजीशन में। थर्ड पोजीशन पे मैंने रखा है Realme 7 को। I know it is not a major upgrade over Realme 6, but it is a good enough refresh with its large battery, better primary sensor and overall performance. 6.5 inches की full HD plus IPS LCD display है जिसका रिफ्रेश रेट है 90 हर्ट्ज वाला।
As per the optics 64 MP quad camera setup है। प्रोसेसर में Helio G95 वाला SoC है जो कि AnTuTu में 3 लाख के आसपास में स्कोर करता है और रिसेंटली Redmi Note 10s के अंदर भी देखने को मिल चुका है। आपको एक अच्छी खासी गेमिंग करवा के दे सकता है। 6/64 वाला वेरिएंट अभी 15,000 रुपए में अवेलेबल है। बैटरी की बात करें 5000 mAh की बड़ी बैटरी मौजूद है जो अपने 30 वाट डर्ट चार्ज को सपोर्ट करती है। कार्बन फाइबर कूलिंग सिस्टम भी आपको इस फोन के अंदर मौजूद मिलता है दोस्तों, जो कि एक गेमिंग फोन की निशानी होती है। दोस्तों एक अच्छा खासा ओवरऑल पैकेज है मेरे हिसाब से, आप लोग भी बताइएगा आपको क्या लगता है। आखिरी फोन है इस लिस्ट का जहां पे आप गेमिंग अच्छे लेवल पे कर पाओगे, बैटरी वगैरह आपको दमदार मिल जाने वाली, कैमरास काफी रिलायबल परफॉर्मेंस देने वाले मिल जाएंगे। इसके अलावा बिल्ड क्वालिटी काफी जोरदार मिलेगी। मैं बात कर रहा हूँ Poco M2 Pro की। डिस्प्ले में 6.67 इंचेस की full HD plus IPS LCD display मौजूद है। As per the optics 48 MP quad camera setup है, 16 MP की सेल्फी मिल जाती है। प्रोसेसर में मिलेगा Snapdragon 720G which is very powerful processor. Gaming भी आप प्रो लेवल पे यहाँ पे कर पाओगे। 5000 mAh की बड़ी बैटरी मिलती है, साथ में 33 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। ये एक ऑलराउंडर डिवाइस है दोस्तों। यदि आपको गेमिंग के साथ साथ फोटोग्राफी भी करना है, थोड़ी बहुत आपको बिल्ड क्वालिटी सॉलिड चाहिए, तो मैं बोलूंगा ये फोन आपके लिए बेस्ट हो सकता है। तो भाई ये थे चार बेहतरीन स्मार्टफोन जिन्हें आप 15,000 के रेंज में स्पेशली गेमिंग के लिए परचेस कर सकते हो। Battlegrounds Mobile India आ रहा है तो काफी लोग वेट कर रहे होंगे ऐसे फोन का जो कि आपको एक अच्छी खासी गेमिंग करवा के दे दे। मैं बोलूंगा 15,000 के रेंज में ही आपको काफी बेहतर परफॉर्मेंस मिल जाता है। बेहतर परफॉर्मेंस देने वाले स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाते हैं। आप लोग बताइएगा जो मैंने आपको चार स्मार्टफोन बताए उनमें से आपको कौन सा स्मार्टफोन सबसे ज्यादा बेटर लगा। यदि मैं अपना पर्सनल प्रेफरेंस देना चाहूँ तो भाई पुराना जरूर है लेकिन काफी जबरदस्त स्मार्टफोन है Redmi Note 8 Pro, try कर सकते हो। और अगर लेटेस्ट में चाहिए कोई फोन गेमिंग के लिए, स्पेशली गेमिंग के लिए चाहिए, तो फिर Poco X3 better होने वाला है। या फिर आपको ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए तो Realme 7 या फिर आप Poco M2 Pro, दोनों में से कोई एक परचेस कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो उसको लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि इस तरीके की डेली टेक वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिलती है डेली बेसिस पे। तो फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।